नमस्कार दोस्तों, मैं तानिया और आज जो मूवी मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ उसका नाम है The Sleeping Dictionary. इस मूवी में एक इंग्लिश ऑफिसर काम से किसी दूर देश में आता है। वहाँ का लैंग्वेज और कल्चर सीखने के लिए उसे एक लोकल लड़की के साथ इंटीमेट होने के लिए बोला जाता है। बट प्रॉब्लम तब शुरू होती है जब वो ऑफिसर उस लड़की से प्यार कर बैठता है। अब आगे उनका क्या होता है ये जानने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। एंड अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पर लाइक एंड कमेंट करना मत भूलिएगा। तो मूवी की शुरुआत होती है 1936 में, जब कई सारे दूसरे देशों में इंग्लैंड का राज हुआ करता था। उस टाइम अगर कोई ब्रिटिश गवर्नमेंट जॉब करना चाहता था तो उसके एडुकेशन के लिए उसे किसी रिमोट जगह पर भेज दिया जाता था, जहां उसे सारे काम करवाए जाते थे। एंड बाद में जब ट्रेनिंग खत्म करके वो देश लौट आता था तो तब उसे वो जॉब ऑफर किया जाता था। तो ऐसे ही जॉन नाम का एक लड़का सरावक नाम के एक रिमोट कंट्री में आता है स्टडी के लिए। ये कंट्री कुछ खास डेवलप्ड नहीं थी, इवन वहाँ के ज्यादातर लोगों को इंग्लिश बिल्कुल भी नहीं आती थी। अब जॉन वहाँ पर पहुँचता है तो बेलोनसे नाम का एक आदमी उसे लेने के लिए आता है, क्योंकि उसे इंग्लिश आती थी। इसके बाद बेलोनसे जॉन को उसके ऑफिस में लेके जाता है, जहां वो अपने बॉस हेनरी से मिलता है, जो कि काफी टाइम से वहीं पे रह रहा था। तो आगे बातों ही बातों में हेनरी जॉन से पूछ लेता है कि इतने सारे ऑप्शंस होने के बाद भी उसने यही जगह क्यों चूज किया, जिसके जवाब में जॉन का कहना होता है कि उसके फादर ने भी इसी जगह को सर्व किया था। उनका सपना था यहाँ के लोगों को एडुकेट करवाने की, तो इसीलिए वो अपने फादर के मिशन को पूरा करने आया हुआ है। बट यहाँ हेनरी का कहना होता है कि यहाँ के लोग काफी अलग है और उनको टीचिंग देने का कोई फायदा नहीं है। इसके बाद हेनरी जॉन को वहाँ के लोकल ट्राइब के सरदार से मिलवाने लेके जाता है, जहाँ वो लोग जॉन को ड्रिंक पीने के लिए देते हैं। ड्यूटी पर होने की वजह से वो ड्रिंक पीने से मना कर देता है, बट क्योंकि ऐसा करना वहाँ के लोगों के लिए डिसरेस्पेक्टफुल होता तो इसीलिए जॉन को वो ड्रिंक पीना पड़ता है। यहाँ पे हम सेलिमा नाम की एक खूबसूरत लड़की को देखते हैं। वो यहाँ जॉन को ड्रिंक सर्व कर रही थी। अब इसी टाइम पे जब जॉन उसके तरफ देखता है तो पहली नजर में ही सेलिमा उसे बहुत पसंद आ जाती है। इसके बाद वो लोग ड्रिंक करने लगते हैं और सेलिमा अपने दोस्तों के साथ मिलकर डांस करती है। एंड फिर सब लोग जब जॉन को रिक्वेस्ट करने लगते हैं कुछ परफॉर्म करने के लिए तो वो एक बोरिंग सा पोएम सुनाता है जो सुन के किसी को मजा नहीं आता। बट जब जॉन बेलोनसे को लेकर डांस करने लगता है तो सब जोर जोर से उन पर हंसने लगते हैं। अब अगले दिन हेनरी सेलिमा को जॉन के पास लेके आता है और कहता है कि अब से सेलिमा तुम्हारे साथ ही रहेगी और हर एक काम करेगी जो एक वाइफ करती है। यहाँ जॉन को हेनरी की बातें ठीक से समझ नहीं आती है, लेकिन फिर हेनरी एक्सप्लेन करते हुए कहता है कि यहाँ सरवाइव करने के लिए लोकल लैंग्वेज सीखना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इसीलिए तुम्हें सेलिमा के साथ इंटीमेट होना होगा और बदले में वो तुम्हारी मदद करेगी ये लैंग्वेज सीखने में। एंड इसीलिए सेलिमा जैसी औरतों को स्लीपिंग डिक्शनरी कहा जाता है। एंड यही सबसे बेस्ट तरीका है जल्दी से लोकल लैंग्वेज सीखने के लिए, एंड ऐसा सदियों से होता आ रहा है। लेकिन इधर जॉन को ये सब कुछ बातें बहुत ज्यादा गलत लगता है, वो इस चीज के लिए मना कर देता है। लेकिन हेनरी यहाँ जॉन को फोर्स करने लगता है और कहता है कि हम लोगों ने सेलिमा को तुम्हारे साथ इंटीमेट होने के लिए फोर्स नहीं किया है, बल्कि उसने खुद से तुम्हें चूज किया है।
अब प्रेशर में आके जॉन फाइनली सेलिमा के साथ रहने के लिए राजी हो जाता है, बट इंटीमेट होने के लिए वो साफ मना कर देता है। जॉन की बातें सुनकर हेनरी हंसते हुए वहां से चला जाता है एंड इधर सेलिमा जॉन को गुस्से से घूरने लगती है। सेलिमा की मदर भी एक स्लीपिंग डिक्शनरी थी, तो इसीलिए सेलिमा को थोड़ी बहुत इंग्लिश आती थी और इसी वजह से उसको जॉन की हर एक बातें समझ आ रही थी। अब आगे कुछ चाइनीज लोग इलीगली बॉर्डर क्रॉस करके अंदर चले आते हैं, जिसके कारण लोकल लोगों की उनके साथ फाइट हो जाती है और वो लोग उन चाइनीज लोगों का सर काट देते हैं। तो इसीलिए जॉन को हेनरी से ऑर्डर मिलता है उन सारे चाइनीज लोगों के हेड्स को उसके पास लेके आने के लिए। जॉन ये काम करने के लिए बेलोनसे को कहता है, बट बेलोनसे उसे बंदर का सर ला के देता है। अब क्योंकि जॉन उधर नया था तो इसलिए कोई उसको सीरियसली नहीं ले रहा था। पहले तो वो बेलोनसे के मजाक को समझ नहीं पाता है, बट जब सेलिमा उसे मजाक के बारे में बताती है तो सब लोग उस पर हंसने लगते हैं, जिसके बाद जॉन वहां से गुस्से में निकल जाता है। अब घर आने के बाद जॉन का शेफ एक लड़के को उसके सामने लेके आता है। अब क्योंकि जॉन सेलिमा के साथ इंटीमेट नहीं हो रहा था तो शेफ को लगता है शायद उसका बॉस गे है। अब ये सब देखने के बाद जॉन और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है एंड गुस्से में सेलिमा को उसके घर से निकल जाने के लिए कहता है। अब अगले दिन हम सेलिमा को घर के बाहर बैठे हुए देखते हैं। यहाँ शेफ जॉन को समझाते हुए बताता है कि अगर सेलिमा ये घर छोड़ के चली जाती है तो लोग सोचेंगे कि वो बहुत अगली है और इसीलिए जॉन उसके साथ इंटीमेट नहीं हुआ एंड फिर सब उसका मजाक उड़ाएंगे। अब सब कुछ सुनने के बाद जॉन कहता है कि ये सब कुछ उसके लिए इतना इजी नहीं है क्योंकि उसके कंट्री में ऐसे इंटीमेट होने से पहले शादी करना पड़ता है। इसके बाद जॉन सेलिमा से माफी मांग लेता है उसके ऊपर गुस्सा करने के लिए एंड एक और मौका मांगता है लैंग्वेज सीखने के लिए। अब अगले सीन में जब जॉन किसी काम से हेनरी के घर जाता है तो वहाँ पे वो हेनरी के वाइफ एगी से मिलता है। दोनों बातें करने लगते हैं, जहाँ एगी जॉन से उसके स्लीपिंग डिक्शनरी के बारे में पूछने लगती है, बट जॉन इसके जवाब में ज्यादा कुछ नहीं कहता। अब रात को जॉन और सेलिमा एक ही रूम में अलग अलग बिस्तर में सोते हैं। यहाँ जॉन सेलिमा से पूछता है कि तुमने मुझे क्यों चूज किया। रिप्लाई में सेलिमा का कहना होता है कि जॉन बाकियों से अलग है। इसके बाद जॉन और सेलिमा लोकल लोगों से मिलने जाते हैं। जॉन वहाँ के छोटे छोटे बच्चों को कुछ सिखा रहा होता है कि तभी बेलॉन से आके उसे कहता है कि ऐसे टीचिंग का कोई फायदा नहीं है। अब बातों ही बातों में जॉन उसे अंडर वाटर बैटल के लिए चैलेंज करता है। बेलॉन से काफी देर तक पानी के अंदर रह पाता था, इस चीज में वो चैंपियन था, तो इसीलिए वो भी चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेता है। इसके बाद वो दोनों पानी के अंदर चले जाते हैं, लेकिन कुछ देर बाद बेलॉन से पानी से पहले बाहर आ जाता है, जिसके वजह से जॉन ये कंपटीशन जीत जाता है। जब वो पानी से बाहर आता है तो उसके हाथ में ऑक्सीजन सिलेंडर होता है। वो समझाने की कोशिश करता है कि वो इतने टाइम तक पानी के अंदर कैसे रह पाया, बट वहाँ के लोगों को ऑक्सीजन सिलेंडर के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है। अब क्योंकि जॉन ने बेलोनसे को हरा डाला था तो धीरे धीरे सब लोग उसकी बातें मानना स्टार्ट कर देते हैं। इसके बाद रात में सेलिमा जॉन को एक पोएम सुनाती है एंड फिर लोकल लैंग्वेज सिखाते हुए वो एक एक करके सारे बॉडी पार्ट्स को ट्रांसलेट कर रही होती है। इसी दौरान वो दोनों एक दूसरे को टच करते हुए नजदीक आ जाते हैं और प्यार करने लगते हैं। अब ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं और फिर एक रात इंटीमेट होने के बाद जब सेलिमा अपने बेड पर जा रही होती है तो जॉन उसे अपने साथ सोने के लिए कहता है, लेकिन सेलिमा इधर मना कर देती है।
क्योंकि एज पर लोकल ट्रेडिशन अगर लड़का और लड़की पांच दिन तक कंटिन्यू साथ में सो के उठते हैं तो उनको मैरिड माना जाता है। तो इसीलिए सेलिमा इधर जॉन को टीज करते हुए कहती है कि वो किसी स्लीपिंग डिक्शनरी के साथ शादी नहीं करना चाहेगा। अब अगली रात हेनरी जॉन को अपने घर में इनवाइट करता है। हेनरी की बेटी सेसिल इंग्लैंड से स्टडी कंप्लीट करके काफी सालों बाद अपने पेरेंट्स से मिलने आई हुई होती है, तो इसी खुशी में सब लोग साथ में डिनर कर रहे होते हैं। इंग्लैंड में सेसिल इन्हीं ट्राइब वालों के ऊपर रिसर्च स्टडी कर रही थी, तो इसलिए सेसिल यहाँ के पुराने ट्रेडिशंस को लेके बातें करने लगती है। बट सेसिल को ये नहीं पता होता है कि स्लीपिंग डिक्शनरी वाला ट्रेडिशन अब भी एग्जिस्ट करता है। यहाँ सेसिल का सवाल होता है कि उन दिनों साथ में रहते टाइम क्या दोनों के बीच में कोई फीलिंग्स नहीं आ जाती थी, जिसके जवाब में हेनरी का कहना होता है कि ये सब गलत होगा अगर दोनों ऐसा कुछ फील करने लगते हैं तो, क्योंकि उसके हिसाब से ये बस एक ट्रेडिशन है। लेकिन जॉन कहता है कि ऐसा हो भी सकता है कि दोनों एक दूसरे के लिए फील करना स्टार्ट कर दे, क्योंकि जॉन खुद अब सेलिमा के लिए फील करने लगा था। अब अगले दिन सेसिल भी जॉन के साथ काम करने जाती है, क्योंकि वो इन लोगों के बारे में और भी ज्यादा जानना चाहती थी, तो इसीलिए जॉन भी उसकी मदद करते हुए उसे सारे जगहों के बारे में बता रहा होता है। इसके बाद सेसिल उनकी फोटोज लेने के लिए सेलिमा के पास चली जाती है और उसकी पिक्चर्स लेने लगती है, बट सेलिमा को ये चीज पसंद नहीं आती। वो जॉन को बार बार बोलने लगती है सेसिल को मना करने के लिए, बट जॉन उसे मना नहीं कर पाता। अब थोड़ी देर बाद अचानक से कुछ लाशें नदी में तैरते हुए आती है। देखने में ऐसा लग रहा था जैसे उनको कोई खतरनाक बीमारी हुई हो। अब पता लगाने के लिए जॉन अपने साथ कुछ लोग लेके जंगल में जाके देखने के बारे में सोचता है, पर जाने से पहले एगी उसके पास आ जाती है और मैरिज प्रपोजल रखती है। वो कहती है कि उसकी बेटी सेसिल एडुकेटेड है और बहुत अच्छी लड़की है, तो इसीलिए जॉन को जल्दी से उसकी बेटी के साथ शादी कर लेनी चाहिए, अदरवाइज सेसिल उसके हाथ से निकल जाएगी। बट इधर जॉन को ये सब बातें बहुत ज्यादा अजीब लगता है, तो इसीलिए वो कोई जवाब नहीं देता। अब रात को जॉन सेलिमा से पूछता है कि क्या तुम मेरे जैसे दूसरे ऑफिसर्स के साथ भी ऐसे रह चुकी हो? जवाब में सेलिमा हाँ बोलती है। अब क्योंकि जॉन ने सेसिल को फोटोज लेने से नहीं रोका था, तो इसीलिए सेलिमा बहुत ज्यादा नाराज होती है। जॉन पूछता है कि क्या तुम्हें नहीं लगता कि हमारे बीच का रिलेशन उन दूसरे लोगों से अलग है? लेकिन इधर सेलिमा का कहना होता है कि ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हारे साथ रहना ये मेरा काम है। बट जॉन इधर समझता है कि सेलिमा उस पर गुस्सा है और इसीलिए वो ये सब बातें कर रही है। अब इसके बाद अगले दिन वो लोग जंगल में जाते हैं इन्वेस्टिगेट करने, जहां उनको बहुत सारे लोग उस बीमारी से इन्फेक्टेड नजर आते हैं एंड कई सारे लोग मर भी चुके होते हैं। जॉन उन लोगों को देख रहा होता है कि तभी कोई उस पर अटैक कर देता है, बट बेलॉन से उसको देख लेता है और सही टाइम पे जॉन को बचा लेता है। अब आगे जब वो लोग उस आदमी का पीछा करते हैं जिसने जॉन पर अटैक किया था, तो उन्हें बहुत सारे लोग सिल्वर माइनिंग करते हुए दिखते हैं। अब जॉन जब वापस आता है तो सेलिमा भी बीमार नजर आती है। जॉन को समझ आ जाता है कि इस बीमारी के पीछे उन माइनिंग वालों का ही हाथ है। इसके बाद पता चलता है कि उस एरिया के जो लोकल लोग हैं वो लोग चावल खुद से नहीं उगाते थे, तो जो माइनिंग वाले लोग हैं वही उनको राइस दिया करते थे और वही चावल लास्ट टाइम सेलिमा ने भी खाया था। इधर जॉन समझ जाता है कि लोकल लोगों के मर जाने से माइनिंग के बारे में किसी को कुछ पता नहीं चलता, तो इसीलिए वो लोग चावल में पॉइजन मिला के दे रहे थे।
अब स्लो पॉइजनिंग में एक बार खाने से कुछ नहीं होता है, बट क्योंकि लोकल लोग काफी टाइम से ये चावल खा रहे थे तो इसीलिए उनके साथ ऐसा हुआ। इधर बेलॉन से जॉन को पूछता है कि उनको ये सब बातें लोकल लोगों को बताना चाहिए या नहीं, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत ही ज्यादा डेंजरस थे। अगर उन्हें सच्चाई के बारे में पता चलता है तो वो लोग उन लोगों को मार डालेंगे। जॉन को स्लो पॉइजनिंग वाली चीज बहुत ज्यादा गलत लगती है, तो इसीलिए वो ऑर्डर देता है माइनिंग करने वाले लोगों को मार डालने के लिए। अब सेलिमा के हालत को देखते हुए जॉन काफी ज्यादा नर्वस हो जाता है। वो अपने फीलिंग्स को और छिपा नहीं पाता। अब वो हमेशा के लिए सेलिमा के साथ रहना चाहता था, तो इसीलिए वो सेलिमा को शादी के लिए प्रपोज कर देता है। लेकिन इधर सेलिमा डरती है कि ऐसा करने के लिए कोई उन्हें अलाउ नहीं करेगा, बट जॉन उसे कहता है कि वो जाके सबको समझाएगा एंड फिर सारे लोग उनकी शादी के लिए मान जाएंगे। इसके बाद वापस आके जब जॉन हेनरी को सेलिमा के बारे में बताता है तो हेनरी उस पर बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है। उसका कहना होता है कि वो ऐसा नहीं कर सकता है क्योंकि ऐसा करना उनके गवर्नमेंट को डिसरेस्पेक्ट करना होगा। इधर हेनरी उसे एक ऑफर देता है। वो कहता है कि तुम इंग्लैंड वापस जाओ और वहां जाके शादी कर लो एंड फिर अगर तुमको यहाँ पे आने का मन हो तो तुम आ सकते हो, बट अगर तुमने इस प्रपोजल को रिजेक्ट किया तो मैं तुम्हें जेल में डाल दूंगा उन माइनर्स को मारने के लिए। मीनवाइल इधर हम सेलिमा को उसके ट्राइब वालों से ब्लैकमेलिंग होते हुए देखते हैं। जब सेलिमा उनकी बातें नहीं मानती है तो वो लोग उसको एक केज में बंद कर देते हैं। इसके बाद जॉन उसे मिलने वहां पे आता है। हेनरी जॉन और सेलिमा को लास्ट चांस देता है। सेलिमा नहीं चाहती थी कि जॉन जेल चला जाए, तो इसीलिए वो जॉन को वहां से चले जाने के लिए कहती है और सबको बोल देती है कि आज के बाद वो जॉन से कभी नहीं मिलेगी। इसके बाद एक साल बीत जाती है और हम जॉन को सिसिल से शादी करते हुए देखते हैं। वेडिंग नाइट में सिसिल जॉन से पूछती है कि उसके पास कोई स्लीपिंग डिक्शनरी थी या नहीं। जवाब में जॉन यहाँ सिसिल को सब कुछ सच सच बता देता है, बट सिसिल को अब कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि जॉन ने उसे शादी के लिए खुद प्रपोज किया था और अभी वो उसका हस्बैंड है। अब सरावक छोड़े हुए एक साल से ज्यादा हो चुका था, तो जॉन डिसाइड करता है फिर से वहाँ पे जाने के लिए। जब वो लोग वहाँ पे पहुंचते हैं तो ट्राइब वाले उन्हें बहुत अच्छे से वेलकम करते हैं। रात को जब वो लोग मूवी देख रहे होते हैं तो जॉन सबके बीच में सेलिमा को ढूंढ रहा होता है। सिसिल ये चीज नोटिस करती है और जब रात को वो लोग घर आते हैं तो सिसिल जॉन से कहती है कि उसे सेलिमा के बारे में सब कुछ पता है। वो कहती है कि सेलिमा की अब शादी हो चुकी है बेलोनसे से और उनका एक बच्चा भी है। सेलिमा अपने हस्बैंड के साथ खुश है, तो इसीलिए सिसिल चाहती है कि जॉन भी अब उसके साथ खुश रहे। इसके बाद अगले दिन जॉन अपने पुराने घर में विजिट करने जाता है, जहां नेविल नाम का एक दूसरा ऑफिसर किसी और एक स्लीपिंग डिक्शनरी के साथ रह रहा होता है। जब जॉन नोटिस करता है कि नेविल उसके स्लीपिंग डिक्शनरी को बहुत गंदी तरीके से मारता पीटता है तो वो उसके ऊपर बहुत ज्यादा भड़क जाता है और उसे धमकी देता है कि अगर उसने ऐसा दोबारा किया तो उसके प्राइवेट पार्ट्स काट दिए जाएंगे। अब इसके बाद एक दिन जॉन सेलिमा को उसके बच्चे के साथ देखता है, बट वो हैरान हो जाता है ये देख के कि वो बच्चा व्हाइट है, जिसका मतलब वो बच्चा जॉन का है।
इसके बाद वो उनसे मिलने के लिए इतना बेचैन हो जाता है कि वो जाके अपने शेफ से बात करता है ताकि वो किसी तरह सेलिमा के साथ उसका मीटिंग अरेंज करवा दे। बट इधर वो शेफ कहता है कि उसने पहले से ही सेलिमा से मीटिंग के बारे में पूछा था, बट सेलिमा जॉन से मिलना नहीं चाहती है। लेकिन इसके बाद भी जॉन किसी तरह जुगाड़ लगा के सेलिमा से मिलता है क्योंकि वो अपने बच्चे को देखना चाहता था। लेकिन इधर सेलिमा कहती है कि अगर उन दोनों को साथ में किसी ने देख लिया तो वो लोग उन्हें मार डालेंगे। बट बार बार रिक्वेस्ट करने पर सेलिमा फाइनली जॉन को उसके बेटे से मिलवाती है। इसके बाद अगले दिन जॉन अपने बेटे के लिए बोट बना रहा होता है। जब एगी आके उसको टॉय बनाते हुए देखती है तो वो सब कुछ समझ जाती है और जॉन से कहती है कि उसके हस्बैंड हेनरी के पास भी स्लीपिंग डिक्शनरी थी, तो इसीलिए शादी के बाद उसने कभी भी अपने हस्बैंड को इधर अकेले नहीं छोड़ा, क्योंकि उसको हमेशा से यही डर था कि हेनरी स्लीपिंग डिक्शनरी के पास वापस चला जाएगा। तो इसीलिए तीस साल से वो इसी रिमोट एरिया में रह रही है और आगे भी वो अपने बेटी के साथ ऐसा होने नहीं देगी। लेकिन इधर जॉन एगी के धमकियों के बाद भी सेलिमा और उसके बच्चे से मिलना नहीं छोड़ता है। पर जब बेलोनसे को इन सब चीजों के बारे में पता चलता है तो वो गुस्से में जॉन को मारने की कोशिश करता है, बट जॉन इधर किसी तरह बच जाता है। लेकिन क्योंकि ये बहुत ही सीरियस ऑफेंस था तो इसीलिए हेनरी बेलोनसे को मार डालने की बात करता है और सेलिमा को छोड़ने के लिए कहता है। पर इधर जॉन पूछता है कि अगर आपकी सेलिमा जैसी और एक बेटी होती तो क्या आप उसके साथ भी ऐसा कर पाते? जवाब में हेनरी सेलिमा को देखते हुए कहता है कि यही सही है। और इधर हमें पता चलता है कि सेलिमा हेनरी की ही बेटी है, पर हेनरी की वाइफ के कारण वो कभी ऐसा फादर सेलिमा से मिल नहीं पाया। अब अगले सीन में बेलोनसे को अरेस्ट कर लिया जाता है और हेनरी के ऑर्डर से उसको मौत की सजा सुनाई जाती है। बट क्योंकि एक बार बेलोनसे ने जॉन को मरने से बचाया था तो इसीलिए जॉन रात को उसके पास चला जाता है एंड उसे फ्री करके यहाँ से कहीं दूर चले जाने के लिए कहता है। इसके बाद जॉन सेलिमा को उसके साथ भागने के लिए कहता है क्योंकि जॉन अब अपने फैमिली के साथ रहना चाहता था, तो इसीलिए वो लोग अगले दिन भागने का प्लान बनाते हैं। अब सुबह जब हेनरी को बेलोनसे के बारे में पता चलता है तो वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और इधर एगी सेलिमा पर रिवेंज लेने के लिए उसे नेविल की स्लीपिंग डिक्शनरी बना देती है और उसे थ्रेट करती है कि अगर वो नेविल के साथ इंटीमेट नहीं होती है तो उसे जेल में डाल दिया जाएगा। अब आगे जिस रात जॉन और सेलिमा भागने वाले होते हैं उसी दिन सिसिल आके जॉन को गुड न्यूज सुनाती है कि वो प्रेग्नेंट है। सिसिल अपने लिए बहुत खुश होती है बट जॉन कंफ्यूज हो जाता है कि आगे अब उसको क्या करना चाहिए। इसके बाद उसी रात जब सेलिमा नेविल के साथ अकेली होती है तब नेविल उसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करता है। खुद को बचाने के लिए सेलिमा नेविल के सर पर मार के उसे बेहोश कर देती है और फिर शेफ की मदद से वहां से भाग जाती है। मीनवाइल इधर जॉन सेलिमा को लेटर लिख रहा होता है कि वो उसके साथ भाग नहीं सकता है क्योंकि सिसिल अब प्रेग्नेंट है, बट तभी वहां पर सिसिल आ जाती है और वो लेटर पढ़ लेती है। इसके बाद वो जॉन से कहती है कि मैं ऐसे किसी इंसान के साथ नहीं रहना चाहती हूँ जो मुझे दिल से प्यार न करे, और क्योंकि जॉन का पहला प्यार सेलिमा है और जॉन अभी भी सेलिमा को प्यार करता है तो इसीलिए उसे सेलिमा के पास ही जाना चाहिए। अब अगले सीन में सेलिमा जॉन के लिए वेट कर रही होती है, बट क्योंकि जॉन लेट हो जाता है आने में तो सेलिमा को लगता है कि जॉन नहीं आने वाला है, तो इसीलिए वो वहां से चली जाती है। अब कुछ देर बाद जब जॉन वहां पर आता है तो सेलिमा उसे कहीं नहीं मिलती।
बट उसका शेफ कहता है कि सेलिमा अभी भी इधर ही है, लेकिन क्योंकि सेलिमा ने नेविल पर अटैक किया था तो इसलिए हेनरी उसे अरेस्ट करने के लिए ढूंढ रहा है। मीनवाइल इधर जब हेनरी को सेलिमा मिल जाती है तो वो उसे अरेस्ट करने के बजाय प्रोटेक्शन के लिए खुद का गन दे देता है, क्योंकि वो उसका फादर है एंड हेनरी नहीं चाहता था कि उसके बेटी के साथ कुछ गलत हो। इधर सेलिमा भी हेनरी को हग कर लेती है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसको भी पता था कि हेनरी उसका फादर है। इसके बाद हेनरी जब वापस घर लौट आता है तो एगी उसके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा करती है। इधर हेनरी एगी से कहता है कि अब वो अपनी बेटियों के लिए वही चाहता है जो उनके लिए सही हो, लेकिन एगी जॉन और सेलिमा के ऊपर इतना गुस्सा होती है कि वो नेविल को ऑर्डर देती है उन दोनों को मार डालने के लिए। मीनवाइल इधर जॉन भी सेलिमा को हर जगह ढूंढने लगता है। थोड़ी देर बाद जब सेलिमा उसे मिल जाती है तो दोनों एक दूसरे को देख के बहुत ज्यादा खुश होते हैं, बट तभी नेविल वहाँ पे गन लेके आ जाता है और जॉन के सामने सेलिमा को हैरेस करने लगता है। लेकिन तभी वहाँ पे वही ट्राइब वाले लोग आ जाते हैं जिनको जॉन ने माइनिंग वालों से बचाया था। वो लोग नेविल को मार डालते हैं एंड जॉन और सेलिमा को बचा लेते हैं। मूवी के लास्ट में सेलिमा जॉन से कहती है कि अगर तुम मेरे साथ रहते हो तो तुम इस जंगल से वापस नहीं जा सकते और तुम्हारा करियर खत्म हो जाएगा। इधर जॉन रिप्लाई में कहता है कि मैं अपने फैमिली के साथ हूँ और इससे ज्यादा इम्पोर्टेंट मेरे लिए कुछ भी नहीं है। तो फाइनली तीनों साथ में बहुत ज्यादा खुश होते हैं और ये मूवी इधर ही खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पर लाइक एंड कमेंट करना मत भूलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।